वाइस चंसलर ने नजीब के साथ मार पीट करने वालों के जब रिपोर्ट में पूरा यह आ गया प्रॉक्टेर रिपोर्ट में कि उसने उनके साथ मार पीट हुआ है जो गुंडे अभी हुपिके उन्हों ने उसके साथ मारपीट की है उनको token punishment दिया पूरी की पूरी पहली इस पार ऐसा हुआ है कि रिपोर्ट ही बदल दी वा इस चांसलरन ने रिपोर्ट को बदल के उसको पुरा खतम करते हुए तो कि नाम पर उनको होस्टल का होस्टल ट्रांसपर के परिस्मेंट दिया जिसको वह लोग मजा कुडाते हुए बोल रहा है कि देखिये जेनियू में हम लोग उने तो होस्टल ट्रांसपर करनाने के लिए मार्पिट की थी कोई दूसरी मार्पिट करेंगे तो और होस्टल नया मिल जाएगा ये बात हलायातार बोल रहा है जैसे ही आप जानते हैं कि कैंपस में छुट्टियां हुई और जिस डिमांड को लेके जेनियू कई स करने के बाद उसमें और होस्टल में वहां पर रखा गया और वह लागू हुआ तीसरा चीज जो डिप्रावेशन पॉइंट कम किया जा रहा था पिछले अचली सी के दौरान जब एचली सी के लिए हम लोग संगर्श कर रहे थे नव फरोडी के बाद एक बड़ा हमला जेल ले उस समय डिप्रावेशन पॉइंट को कम किया जा रहा था और उस समय के जयनी वसुने इस चीज को बोला पॉइंट हम कम नहीं करने देंगे साल दर साथ जीती गई पाफ लड़के जीती गई पॉलसी है इसको बरकरार रखेंगे और डिप्रावेशन पॉइंट की कैप बढ़ाई बारा करवाई और इस पालसी को फिर से रिस्टैबलिस कराया रिएससेट करते हुए उसी समय डिसीजन हुआ था कि वाइबाक में जो डिस्क्रमेशन होता है उसको कम करने के लिए उसको अबसर्व करने के लिए उसका नाम था नफे कमेटी जो बनी जब हम नया जैनी इस हुआया जिसमें हम दो अफिस बीरर मैय और सत्रूपा थे वहाँ पर और पूरा ये इस चीज़ को स्टैबिस कराया गया पूरा इस चीज़ करते हुए कि साल दर साल का डेटा एनलाइज करिए और देखिए कि वाइबा में क्या होता है उसमें साप साप इस चीज को हम लोग ने पाया और इस चीज़ को हम लोग ने वहाँ पर रखवाया कि भाई वाईवा में साल दर साल डिस्क्रमेशन होता है अगर मिलने वाले मार्क्स को देखें तो खूप सारा डिफ्रेंस मिलेगा मतलब जो मार्क्स जैनल इस्टूडेंस को अगर और स्टी और इतने यह गाप बढ़ने लगता है और इस कमेटी का रिकमेंडेशन आया पहली बार इतना पॉस्टी रिकमेंडेशन किसी कमेटी ने दिया उस कमेटी ने बोला कि अब आपको वाईवा के मांक्स घटाके इस डिस्क्रमेशन को घटाने के लिए जो सब्जेक्टिव बायस ह उसको घटाने के लिए वाईवा के माक्स घटाके आपको 15 करना होगा साथी साथ उस कमेटी ने कावा उसको आपको 3 सेगमेंट में बाटना होगा और जितना डाटा आता है उसको हर साल आपको पबलिक करना होगा और इसलिए आपने देखा होगा अभी जो यूआ ओर रिटर्टेन का मारख्स तक बॉलाई turkey हम भुखक्र रह गया है कि हम तुमाम चट्टेंट्स घर पे गए हैं में जब तमाम टेचर्स घर पे गए हुए तो वाइस चांसलर को क्या पढ़ा है जब श्टुडेंट्स ने ये डिमांड ढ़ाई थी कि भाई AC मीटिंग तभी बुलाई है जब लोग यहाँ पे हो मौजूद हो क्योंकि जिन लोगों के बारे में आप फैसला लेने जा रहा है कम से कम उनकी मौजूद की जरूरत है जो लोग टीचर्स वहाँ पे बैट के आपके प्रपोजल पर उपिनियन देंगे उनकी मौजूद की जरूरत है लेकिन वाइस चांसलर ने एक न सुनी 23 को हमारे तमाम विरोध के बावजूद AC मीटिंग बुलाई गई हम लोग यह मौका छोड़ना नहीं चाहते थे इसलिए AC मीटिंग के अंदर गये और वहाँ पे बड़ा लंबा डिसकसन हुआ इस पर बड़ा लंबा डिसकसन हुआ पूरा चीज इस पर रखा गया कि किस तरह से कमेटी ने पाया है कि डिसक्रमेशन होता है और आपको यह चीज़ माननी पड़ेगी लेकिन वाइस चांसलर सहाब ने अंत में आते-आते खेल भी पूरा पलेट दिया बोले कि एक UGC गजट नोटिफिकेशन आया है यह नोट सब्सक्राइब के लिए हुआ तो यह BMA के नंबर घटा के हम लोग क्या करेंगे और यह कौन सा आप ब्लाइंड फॉल्ड प्रपोजल लेकर आए हैं एकदम आपने सीधे इसको पहले से क्यों नहीं बताया गया बार बार इस चीट को बोलने पर वाइस चांसलर ने वोटिं अब एक और पॉलिसी का मतलब जुम्ला उन्होंने फेका पूरा जिस तरह से लगातार जुन्जुना पकड़ाया जा रहा है हम लोगों को उस तरह से एक पॉलिसी का जुन्जुना पकड़ाया गया कि सेंटर डिसाइड करेंगा क्योंकि वाइस चांसलर जानता था कि जो 26 तारिक को एसी मीटिंग होने वाली है उसमें तो हम लोग एक ऐसा चीट पर पास कराने वाले हैं जिसका मतलब होगा वाईवा ही सब कुछ होगा और 26 तारिक को हुई एसी मीटिंग में वाईस चांसलर ने टीचर्श को खारिच करते हुए टीचर्स का एक भी ओपिनिन करते हुए बोला यह तो पहले पास हो गया है 20 अक्तूबर की एसी मीटिंग में इसलिए हमको केवल टिक मार्क लगाना है और टिक मार्क लगाते हुए आगे बर गए साथ ही साथ आप सारे लोग जानते हैं कि उसी दिन 26 तारीक केसी मीटिंग में एक सेलेक्शन क्राइटेरिया पास किया गया है अभी ताथ जेनियू में होता आया है कि सेंटर्स और डिपार्टमेंट्स का मेजर से होता है कि कौन यहाँ पर आएगा कौन टीचर्स की सेलेक् पर डालना है इसलिए वाइस चांसलर ने उस दिन एक ऐसा संगी सेलेक्शन क्राइटेरिया पास किया जिसमें होल सोल से वाइस चांसलर का हो जाएगा जिसमें सब कुछ वाइस चांसलर डिसाइड करेंगे कौन कमेटी में रहेगा कौन कमेटी में नहीं रहेगा और ऐसे व पिनिन को खारिच किया गया लिख तो वाइस चांसलर इंटर्वीव लेने नहीं गया तो यह सारा बुनावत यहां पर बुना जा रहा है उसके बाद जब 26 तारीक के सी मिटिंग के बाद तमान विरोध हुआ इस चीद का तो वाइस चांसलर ने बोला अब तो सारा चीफ पास हो गया है यूजी सी गज़र नोटिफिकेशन भी पास हो गया है और हम अपना इड्मिशन पॉसी रिस्ट्रक्टर करना शुरू कर देंगे अभी कुछ दिनों पहले आपने देखा होगा कि जैनी उसकी तरफ से हम लोगने पब्लिक मिटिंग बुलाई थी जिसमें मेन पेट के बहले के माल लेते हैं कोई भी उसके में लगाती लेकिन हम लोगों का यह फर्द था कि इस चीट को देखा जाए कि यूजी सी गज़र नोटिफिकेशन का क्या है एसस्मेंट क्या है हम लोगों ने योगें द्यादा और जो सुरोजीत मजूमदार जो इसी लेकिन वाईवा का नंबर हंड़ेट परसेंट ही है इस बात को हम कहते हैं मेरा सेक्रेटरी से बात हो गया हम लोग वहां पे टीचर्स थे सब लोग ने कहा कि आप तो खुदी मेंबर हैं आप अगर चाहें अपनी उनिवस्टी की जो साल दर साल लड़के जीती गई पॉलस लेकिन उनों ने एक ना सुनी कि जी हजूरी का चस्का लग गया है और जी हजूरी से यह पत पाए है इसलिए एक ना सुना और इस चीज को लागू करने में जूड गया अभी आप जानते हैं कि पूरी तरीके से एड्मिशन पॉलसी को रिस्ट्रक्टिर किया जा रहा है उसके दो-तीन खतरनाक नतीजे हमारे सामने आने वाले एक तो 100% वाईवा जिस तरह से लाया जा रहा है आप सोचिए जब हम लोग कहते हैं कि वाईवा वेटेज में बायस होता है एक सब्जेक्टिव बायस इसको लेके कमिटी ने भी रिक्मेंड किया सुप्रीम कोड का ब वाईवा ही सब कुछ होगा मतलब एंफिल पीएजडी में अगर आप वाईवा में अगर उनको सटिसफाई जो शो कॉल्ड सेटिस्फिक्सर का क्राइटेरिया होता है उसको सटिसफाई करने में नाकामयाब रहे तो आपका इड्मिशन खतम आपको बाहर का रास्ता दिखा दिया जाएगा और उससे भी ज्यादा खतरनाक चीज है वह यह है कि आप जानते हैं कि जेनु एक रिसर्च और इंटेड यूश्टी जो चीट प्राइवेट यूश्टी की मस्रूमिंग पर लागू होनी चाहिए वह यहां पर जवरस्ती तरीके से लागू जा रहा हो जा है वह यह है कि किस सुपर्वाइजर के अंडर में कितने स्टुडेंट होंगे एक सुपर्वाइजर अपने अंडर में कितना स्टुडेंट लेगा इस चीज को जेनु के माफिक ना देखते होए कि यूनिफॉर्म क्राइटेरिया लाया गया से अगर वह क्राइटेरिया और वाइस चंटर ने इसका प्रोसेस भी शुरू कर दिया है कर अगर आपके माफिक यह नहीं बैठता है तो ऐसा करिए अगले साल अग्मिशन मत करिए मतलब जो नया इंटेक आएगा हमारे प्रोस्पेक्टर्स में छपके वो इस क्राइटेरिया के हिसाब से आएगा भले ही हमारे कई सारे सेंटर में एक भी एडमिशन लाएगा वाइस चैंसल साहब को इतना भी फिक्ष नहीं है कि यह यूश्टी जो लगातार अकेडमिक एक्सिलेंस को बढ़ाते आई है जो लगातार रिसर्च ओरिंटेशन में नंबर बन है आप उसको बरबाद करने में क्यों लगे हूँ एक बार भी एक लेटर लिखके नोंने नाम पर रोकने के नाम पर असल में किया जा रहा है कि उनकी दुकान को और फणने का मुखा दिये जा रहा है कि यहीं वाइस चंसलर यहां वाइस चंसलर है वहां यूजी सी की कमेटी भी बैठते हैं सारा डिसीजन मेकिंग में इनका हिस्सेदारी होता है लेकिन क्यों आखिर अपोज नहीं कर पाया इस चीज को इस फैसले को यह जानते होए भी कि जेनियू में इस फैसले का एक बहुत सब्सक्राइब करने के लिए उसके बाद तुर्रा तो देखिए कि जो लोग विरोद करते हैं आप बाला तेरा तारीक की हरताल की है एक नोटिस भेज दिया जाता है कि हरताल क्यों कर रहा है और यहां पर एड ब्लॉग पर प्रोटेस्ट क्यों कर रहा है जब सारे लोग आप लोग घर पे थे तो देखिए जहां पर भूख हरताल होती थी वहां पर सवंदर्री करन ब्यूटिफिकेशन जो इनको बहुत ही अब यह गमले उठ पाएंगे मतलब एक जो फितूरी पंड का जो अंदाज होता है किस हद तक जा चुका है इनका बार-बार हर एक दिन मतलब यहां पर प्रोटेस्ट करने पर हम लोग को नोटिस दिया जा रहा है बोला जा रहा है कि आप लोग प्रोटेस्ट मत करिए औ और अल्टिमेटली कहा जाता है कि आपको कौसं करते हैं हमारी उनुश्टी पे उस दिन में लोग जब पिछले दिनों बात चीज करने गए तो बोला कि कैसी पर प्रोटेस्ट करने जाए तो हमके अपना अफिस भी वहीं पर कर लिजिए कैसी पर प्रोटेस्ट करेंगे क्यों करने का अंदाज है आप जानते हैं कि आपके कुछ साथियों को हमारी उनुश्टी के कुछ साथियों को सस्पेंट किया गया क्योंकि वह 26 सारी की मीटिंग में अपनी आवाब इठाने गया खुद यूश्टी की प्रेस रिलीच एक तरफ कर रही थी कि मीटिंग खतम हो आप जानते हैं आपकी टीचर निमेंता मेरं पे एचलीची का इंक्वारी बिठाया गया है जैसे प्ली साल 11 स्टुडेंट्स को नोटिस बेजा गया है क्योंकि उस दिन वो स्टुडेंट्स की सानिडर्टी में यहां तो बूलने आए था और इस तरह का लगातार चीजें चलाई जा रही है उन स्टुडेंट्स को तुरण सस्पेंट कर दिया गया लेकिन नजीब को मानने वालों को साथ दिन बाद भी इसे ने इनाम दिया कि भाई जाओ एक अच्छा होस्टल ले लो मही मान भी छोटा होस्टल है एक बढ़िया होस्टल ले लो चंद्रभागा ले लो और कुछ कुछ अच्छे रहे इस तरह से इस तरह की तमाम चीजों को स्ट्रभिस करने किया जा रहा है इस बार जब एकेडमिक सेशन खुलता है तो हम लोगों ने साफ साफ वाइस चैंसर से कहा था कि भाई अगर आप इस उनस्टी को समझने में नाकामयाब हैं तो से हरताल हो रहा है उसमें क्लियर मैसेश था कि एक एक्सिलेंस आपके मामले से डिफाइन नहीं होगा आपके मनमाफी डिसाइन डिफाइन नहीं होगा और इसलिए इस चीज को आज प्रोटेस्ट के माध्यम से हम लोग इस चीज को बोलना चाहते हैं कि वाइस चांसलर साब आने वाले दिनों में जो student teacher ने यहाँ पे आपका रविया एक बार फिर से ठान लिया है कि आपके रविया के खिलाब खड़े होंगे जैसे नौफरूरी के दौरान खड़े हुए थे यहाँ पे बुलाया गया था डिजिटल लिटरिसी का लेक्चर देने के लिए जब हम लोगों ने मोटेस्ट का कॉल दे आट नों बजे तो कहने लगे कि कंफ्यूजन हो गया था वह अर्विंद गुपता नहीं था दिनेश गुपता था ना अर्विंद गुपता आया ना दि के से तमाम अपनी ट्रोलर अर्मी के जरिए बार-बार इंटी निसमें करार दिया जिसने कनहिया उमर सला इंसब के खिलाब जब पिछले दिनों अंदोलन यहाँ पर चला था कैंपेंग चलाया पॉलिटिकल टार्गेटिंग की उनको टार्गेटिंग करते हुए पता नहीं सेक्रेटरी हैं उनको बुलाया था अब शेयर नहीं आता है कि एक तरफ सारफ सर्मा जी जो भूतपूर हो चुके हैं बार-बार अंदर उनको अभी भी पकर मौझूद है और दूसी तरफ वाइस चैंसलर अगर स्टेस्ट सेर कर रहे हैं तो सुनी लामबेकर और एवीपिक मिलने गए थे सस्पेंशन के मामले में और जो यह यूजी सी गजेट नोटिफिकेशन आता है उसके मामले वाइस चैंसलर ने बोला कि अब तो सोसल मीडिया का जमाना है आप लोग सोसल मीडिया पर प्रोटेस्ट क्यों नहीं करते हैं यहां बार-बार आते हैं खुब आव आपने तो नहीं दिया जब यहां प्रोटेस्ट करने आये बीच में रोक लिये तब आपने अपॉइंटमेंट दिया तो आप कौन सा सोसल मीडिया के प्रोटेस्ट को मानते हैं और थोड़ा एक जीत जान लिजेए यह आपका ब्येच्चू जो जहां पे जीसी तर पाठी क अमराज्य चलता है वो तो है नहीं और नहीं आपका नागपूर का अफिस है जहां पे आप जाते हैं और नमस्ते सltा वचले करने लगते यह जी जुआ हूं यहां पे प्रोटेस्ट करके कर ड़ा का讲्टप्रेशन है आपको समझना पड़ेगा आप जो बार-बार कहते हैं क तो IIT में एक होस्टल के वार्डन थे, अभी वीसी बन गया है, आपको समझ में नहीं आ रहा है कि कैसे क्या करना है, जब होस्टल के वार्डन थे, तो रूम में जाक के देखा करते थे कि कौन है अंदर, और अभी भी, सहीर बात है, यह वहां के लोगों ने बताया, जब इनक जब इनका कच्छा चिठा, आम लोगों ने पाने की थोड़ी कोशिस की, कि एक्स्टोर किया जाए, कि क्या है, ऐसी तमाम चीजे इनके बारे में निकल के आई, यह चड़ी मास्टर थे, जैसे आपने देखा होगा, इस्कूल में चड़ी मास्टर होता है, वैसे होस्टल के कोरिडोर में घूमते थे, और चड़ी लेके, इस्टुडेंट्स को मारते थे, कि आप discipline को कैसे violate कर रहे हैं, तो ऐसा वाइस चैंसलर है, यह जैनियू को बिलकुँ समझ पाने में नाकाम रहेंगे ही, क्योंकि एक तरफ तो संगी फितूर दिमाग पचला हुआ है, दूसरी करके हम लोगों ने, इस चीज को इंस्योर कराया था, कि भाई फेरो सिफ खतम करने देंगे नहीं, अगर ज्यादा करोगे तो देश भर के लोगों को मोबलाइच करके आपकी पॉलिसी के खिलाब, occupy UGC करेंगे, और उसको WTSO देवड़ेंगे, बोलेंगे कि आप पब्लिक जीता गया पॉलिसी है, डिप्राविशन पॉइंट और रिजर्वेशन का, उसको भी स्कटल करने का पूरा कुछिस के जा रहा है, अभी 16 तारिक तक हम लोगों से मांगा गया है कि आप इस पर अपना ओपिनियन दीजिए, हम लोग ओपिनियन कह देंगे, हम लोग कहेंगे से यहां प्रोटेस्ट होकर, और भी ज्यादा हर्ताले करकर हम लोग इस अकैडमिक सेशन की सुरुवात में ही यह मेसेज, अगर वाइस चांसलर के कानों में नहीं घूंसता है, अगर इनके कान में अभी भी संगी खूट पड़ा रहता है, संगी रूई पड़ी रहती है, तो इस चीज को निकालने का काम यहां के स्टुडेंट्स को करना होगा, जैसे नौफ रूरी के दौरान उनाइटेड ली नोने किया था, और एक बाज जान लीजिए, तमाम कन्फूजन, तमाम मिसिन्फॉर्मेशन के बावजूद, अगर कोई चीज, अगर कोई चीज जेन आदमी नहीं, बज आएगा, इस हमको सिखा ले, इसलिए आज आज मारे लोग के अप्पीर है, कि दो-तीन इंफॉर्मेशन के साथ, बज मैं खतम करना चाहता हूँ, कि आज का प्रोटेस्ट होने के बाद, हम लोग वाइस चांसलर को एक वार्निंग लेक्टर देने जा रह इस चीट को आज गांग बाद के हम लोग तयार हैं, कि इस वीसी को हमको नहीं सह सहना है, इस वीसी को हम लोग टॉलरेट नहीं करने वाले, बहुत हो गया टॉलरेंस इंटॉलरेंस का डिबेड, लेकिन हम लोग इस वीसी को टॉलरेंस का डिबेड, लेकिन हम लोग इस वीस के खिलाब लड़ने के लिए कमर कर शुक्त हैं जैसे पिछने साल टीचर्स और स्टुडेंट्स ने मिलके एक फाइट लड़ी थी इस बार भी टीचर्स भी इस के लिए लेके लिए तयार हैं 17 तारीक को युनिवर्श्टी स्ट्राइक होगा 17 तारीक को ही आप जानते हैं कि वेमुला के institutional murder हुआ था उसके लिए हम लोगों ने JNUSU की तरफ से एक इंसाफ मार्च रखा है जिसमें रोहित वेमुला और नजीब के मामले को एक साथ लेते हुए हम लोग MHD पर धावा बोलेंगे और बोलेंगे कि आपने अगर इस तरह का इस तरह का रवाइय बरक्वा आपका जागीर नहीं है जो फीडम इसकार आजादी चौक नाम दिया गया था वो हम क्या चाहते आजादी वाले नारे से निकला था और इसलिए यह से फर्जी का जो बोर्ड लगाते हैं यह सब उखर जाएगा क्योंकि जब स्टुएंट्स यहापे होता है तो आपका आप जागीर नहीं रहता है आपका जागीरदारी यहाँ पर नहीं चल सकता है इस चीछ को बोलना होगा और इतना स्टुडेंट्स यहाँ पर आने वाले दिनों में आएगा कि वाइस चैंसर साहब आपको खुदी मिलेगा कि यह जो खेत मेर का लडाई लड़ते रहते ना कि यह यहाँ लगा दिये जंडा तो हमारा खेत हो गया यहाँ लगा दिये गंबला ही सोसते हैं कि गंबला लगा के अपना खेत रिकलेम कर लिए यह जमीदारी दिखाते हैं लेकिन इस चीछ को बोलना होगा कि यह जमीदारी नहीं होती है यहाँ पर जमीदारी के खिलाब संक्या में जो हम लोग केंपेल लेते हैं इस बीसी को भगाने का उसमें पार्टिसीपेट करें इस वाइस चैंसलर को इस साल भी करारा मैसेज दीजिए कि वाइस चैंसलर यूवर्श्टी तुम्हारा जागीर नहीं है हमारे टीचर से चलने वाला स्पेस है हमारे वरका से चलने वाले स्पेस है शुक्रिया इंकलब जिन्दबाद